हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD का जो रिज़ल्ट है आपका वो आ चुका है और आज आपके नॉर्मलाइज्ड मार्क्स या फिर कह सकते हैं कि आपका Score card जो है, Score card जारी किया जाना है। तो ये Score card कब तक आपका आ जाएगा और नॉर्मलाइज्ड में आपके कितने मार्क्स बढ़े होंगे और आपका अगर selection नहीं हुआ है और आपने कट ऑफ क्लियर कर ली थी, आपके रो मार्क्स ज़्यादा थे, तो वो आपका क्यों नहीं हुआ है, तो इस वीडियो में इन सभी चीज़ों पर बात करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो ये जो नोटिस है ये रिजल्ट के साथ ही आया था, यानी कि कट ऑफ के साथ। इसके अंदर बताया गया था कि जो अब आपका क्वालिफाई मार्क्स स्टैंडर्ड हो चुका है वो ये हो चुका है, यूआर के लिए तीस और OBC EWS के लिए ट्वेंटी फाइव और SC ST ESM के लिए ट्वेंटी परसेंट। कुछ लोगों ने इसको कहा कि ये कट ऑफ है, लेकिन ये कट ऑफ नहीं है, ये बस क्वालिफाई मार्क्स है। क्वालिफाई, ये सिर्फ क्वालिफाई मार्क्स है, क्वालिफाई मार्क्स है, ये कोई कट ऑफ नहीं है। क्वालिफाई मार्क्स से ज़्यादा कट ऑफ लगती है हमेशा, लेकिन बहुत से स्टेट होते हैं जैसे अंडमान निकोबार, छत्तीसगढ़, केरल, ये जो इलाके हैं इनके अंदर जो है कट ऑफ इतनी ज़्यादा नहीं जा पाती, तो इसलिए इनको क्वालिफाई मार्क्स जो होते हैं उन्हीं के बेस पर इनको जो है कैंडिडेट्स को पीएसटी के लिए, पीईटी और पीएसटी के लिए जो है अलॉट करना पड़ता है, इसलिए जो है ये डिक्रीज़ कर दी गई है। वहीं अगर हम आज आपका रिजल्ट यानी कि Score card जारी किया जाना है तो उसके अंदर हम बात कर लेते हैं। अगर आपका एनसीसी सर्टिफिकेट सी है, एनसीसी सर्टिफिकेट बी है, एनसीसी सर्टिफिकेट ए है, तो आपके इतने मार्क्स ऐड होकर आएंगे आपके Score card के अंदर। अगर आपने एनसीसी नहीं किया है तो फाइनली जो आपने मार्क्स एग्ज़ाम के अंदर गेन किए थे उसी को नॉर्मलाइज करके आपका Score card जारी किया जाएगा। तो मैं आपको बता देता हूं कि आपका Score card कब से कब तक जारी किया जा सकता है। तो आप इसके अंदर ये देख सकते हैं पैरा नंबर थ्री में, थर्टीन में कि final answer key जो भी आपकी है वो यहाँ पे अपलोड की जाएगी इस डेट तक, जो कि अपलोड की जा चुकी है। और जो qualified and non qualified marks हैं वो आपके इकतीस तीन से तीस चार तक, यानी कि पूरे एक महीने आपके सामने रहेंगे। आप देख सकते हैं उसके अंदर आप रजिस्ट्रेशन नंबर या रोल नंबर से और अपने पासवर्ड से उसको चेक कर सकते हैं। तो ये आपका कब तक आ सकता है? तो ये आपका जो है शाम तक ही आपको देखने के लिए मिलेगा, शाम तक ही। शाम से पहले कोई चांस नहीं है आपको कि आपका Score card जारी हो जाएगा। शाम को ही एसएससी की चार पाँच बजे के आसपास ही एसएससी का जो होता है काम स्टार्ट होता है। कोई भी या तो रिज़ल्ट आएगा या फिर आंसर की आएगी, तो वो शाम के आसपास ही चार बजे के बाद आपको आपका Score card देखने के लिए मिल जाएगा। अब बहुत से कैंडिडेटों के मैसेज आ रहे हैं कि मेरे मार्क्स इतने हैं, मेरे मार्क्स सत्तर हैं, मेरे मार्क्स साठ हैं, मेरे मार्क्स पचपन हैं, तो मैं फ़िज़िकल की तैयारी करूँ या मत करूँ। अगर आपको नौकरी चाहिए तो फिज़िकल की तैयारी करिए, अगर नहीं चाहिए तो मत करिए। अगर आपका कहीं और selection हो चुका है तो फिज़िकल की तैयारी मत करिए, सिंपल सी बात है। ये कैसा ये कैसा सवाल है आपका कि फ़िज़िकल की तैयारी करूँ या नहीं करूँ। अगर आपको नौकरी चाहिए तो आप भागिए, अगर आपको नौकरी नहीं चाहिए तो बस ऐसे ही पेपर क्लियर करते रहिए और फिज़िकल के लिए दूसरों से पूछते पूछते रहिए और वो मना करते रहेंगे कि नहीं मत भाग, तेरा हो नहीं पाएगा, ये है वो है। कट ऑफ के बारे में अब मैं एक जो सबसे बड़ी दिक्कत आ रही है कैंडिडेट्स के सामने कि उनके जो रो मार्क्स थे वो कट ऑफ से तो ज़्यादा थे। जैसे कि मैं अंडमान आंध्र आंध्र प्रदेश का जनरल एरिया की अगर बात करता हूँ तो बहुत से कैंडिडेट के जो थे मार्क्स 25 से ऊपर हैं, जैसे दिल्ली के हुए, यूपी के हुए, लेकिन उनका क्वालिफाई नहीं हुआ। वो क्यों नहीं हुआ? क्योंकि सबसे पहले उस एरिए के EWS हों, एससी हों, ST हों, OBC हों, उस एरिए के लिए जाते हैं। जैसे आंध्र प्रदेश का SC, ST, OBC जो होगा पहले उनको पोस्ट दी जाएगी, उसके बाद किसी दूसरे स्टेट के कैंडिडेट को पोस्ट दी जाती है। इसलिए अगर आपने अपनी स्टेट की क्वालिफाई मार्क्स को क्वालिफाई किया हो, जैसे कि तीस परसेंट है यूआर के लिए, और क्वालिफाई के बाद आपने प्लस मेरिट यानी कि जो कट ऑफ है, कट ऑफ को क्लियर किया हो अपने एरिए की, जहाँ से आपने फॉर्म फिल किया, जैसे दिल्ली से, यूपी से, तभी आपका जो है मेरिट में नाम आ पाएगा। अन्यथा अगर आपने अपनी स्टेट की कट ऑफ को क्लियर नहीं किया है, कट ऑफ को क्लियर नहीं किया है, तो आपका फिर किसी भी जोन में या किसी भी स्टेट में आपका selection नहीं होगा। ये आप बात जान लीजिए। ये मैंने आपको बता दिया है कि आपका क्यों नहीं हुआ है, नंबर ज़्यादा हैं बहुत से स्टेटों से, लेकिन फिर भी आपका नहीं हुआ है, तो उसका रीज़न ये मैंने आपको बता दिया है।
अब जैसे भी आ, शाम तक आपका रिजल्ट आए तो आप एक बार ये ज़रूर बता दीजिएगा कि आपके स्टेट की जो कट ऑफ है कितनी गई है और आपके मार्क्स जो हैं कितने आए हैं, जिससे कि ये पता चल जाए कि फाइनल कट ऑफ आपकी final final cut off running के बाद आपकी कितनी रह रह सकती है और आपको कोई ना कोई सी पोस्ट मिल जाएगी। इस पर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा अगर आप मुझे अपने मार्क्स बता देंगे तो। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू।